और हमारा दिल कभी हल्का ही नहीं हो पाता है। कितना ही रो लो तन्हाई में, हमेशा ऐसा ही होता है। दिल पर एक बोझ हमेशा रहता है, लड़का होने का बोझ, सब कुछ संभालने का बोझ, पूरे परिवार को, जिम्मेदारियों को संभालने का बोझ। हम चाह के भी शॉपिंग नहीं कर सकते खुल के, क्योंकि खर्च करने से पहले हमें कमाना सीखना पड़ता है, और जब आपने कमाना सीख लिया तो खर्च आप कर ही नहीं पाते हो। चोट लगने पर हर बच्चा रोता है, बात सच है, मर्द को दर्द होता है। आज अपनी बात The Social Tape के माध्यम पे मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ, ठीक है। सो क्या होता है ना, हम कुछ ऐसी बातें होती हैं जिन्हें बहुत हल्के में ले लेते हैं, इतना हल्के में कि सामने वाले की फीलिंग्स की हमें कोई कदर ही नहीं होती है। तो कुछ ऐसा है कि यार अब लड़का होकर ऐसा मत कर प्लीज़, ये तेरे ना लड़कियों वाले चोचले हैं हमेशा, सख्त लोंडापन सख्त। पता नहीं कितनी ही बातें आ, आपने कभी ना कभी ज़िंदगी में सुनी होगी, लड़कियों से कंपेयर किया गया होगा आपको कितनी बार, बहुत बार। पता नहीं कितनी ही बातें आपने आ, कभी ना कभी अपनी ज़िंदगी में सुनी होगी, लड़कियों से ही नहीं लड़कों से भी। लेकिन एक बात मुझे बताइए, क्या रोने का सिर्फ जन्मसिद्ध अधिकार लड़कियों को ही है? वही रो सकते हैं, हम अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं। अगर हम करेंगे, हम रोएंगे तो यार मर्द को दर्द नहीं होता है ना, यार लड़का होके ऐसा करता है, तेरे सारे लड़कियों वाले चोचले हैं। ये बातें हमें सुनने को मिलती है इवन उन लोगों से जिनसे हम एक्सपेक्ट भी नहीं करते कि यार ये ऐसा बोलेंगे, क्योंकि हम क्या होता है अपनी फीलिंग्स किसके साथ शेयर करते हैं, जो हमें जानते हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं, उनसे शेयर करते हैं। इस चीज़ को समझ के कि हाँ यार वो इंसान तो समझेगा मेरी बात को, लेकिन अगर वही आपसे कह जाएगी यार ऐसे मत कर यार, सख्त लौंडापन है ना, तो कैसा लगेगा आपको? अपना अपना दर्द हर किसी को ज़्यादा लगता है और ऐसा होता है। मैं लड़का हूँ, मुझ में भी ज़्यादा फीलिंग्स है, उनसे ज़्यादा है, और मैं रोता भी बहुत हूँ, लेकिन छुप के एक कमरे के अंदर, कहीं यार कोई देख ना ले, है ना, दुनिया के सामने नहीं, बस तन्हाई में, क्योंकि वहाँ कोई नहीं आता ये कहने की यार तू कतई लौंडिया हो रहा है, तेरी आंखों में तो भगवान ने जो है पानी की टंकी फिट कर दी है। सच कहूँ तो लड़कियां भले ही अपने दिल का हाल जो है आ, सबसे छुपा ले, लेकिन खुलकर जब वो रोती हैं तो उनका दिल हल्का हो जाता है। क्या आपका दिल हल्का हुआ अभी तक? क्या कभी आप आ, लड़के होकर अपने डैड को कह पाए I love you dad, कभी इमोशनल होके आ, उनको गले लगाया? नहीं। चाहे वो कितना ही आपको डांट दे, चाहे कितना ही आप आ, रोने का मन करे आपका, लेकिन नहीं, आप उस वक्त खुद को ये संभालोगे, नहीं यार मुझे नहीं रोना है, सख्त बनना है। क्या सख्त बनते बनते हमारी फीलिंग्स जम जाती हैं या फिर बिखर जाती हैं? एक बात मुझे बताइए, क्या सख्त बनना ही ज़रूरी है? नहीं ना। और हमारा दिल कभी हल्का ही नहीं हो पाता है, कितना ही रो लो तन्हाई में, हमेशा ऐसा ही होता है। दिल पर एक बोझ हमेशा रहता है, लड़का होने का बोझ, सब कुछ संभालने का बोझ, पूरे परिवार को, जिम्मेदारियों को संभालने का बोझ। हम चाह के भी शॉपिंग नहीं कर सकते खुल के, क्योंकि खर्च करने से पहले हमें कमाना सीखना पड़ता है, और जब आपने कमाना सीख लिया तो खर्च आप कर ही नहीं पाते हो। और महीने के आखिर में कुछ हो या ना हो, जेब में बस एक उम्मीद बच जाती है कि हाँ यार, अगले महीने थोड़ा और ज़्यादा काम करके अपने लिए हो सका तो एक शर्ट ज़रूर लूँगा, शर्ट नहीं तो जोड़ी जूते तो यार मैं ज़रूर लूँगा। लेकिन अगला महीना आता है, फिर वही होता है। सो ऐसे ही जिम्मेदारियों के तले और फीलिंग्स के तले एक लड़का दबता चला जाता है, वो अपनी बातें कह नहीं पाता है। क्या फीलिंग्स नहीं होती लड़कों के अंदर? क्या लड़कों की ज़िंदगी इतनी मुश्किल होती है? हाँ सच में। और ये ज़िंदगी आसान नहीं, मुश्किल ज़रूर बनती चली जाती है। उम्र के हर पड़ाव पर आगे बढ़ते जाते हैं। आखिर में बस एक आस बसती है कि जो मुझे नहीं मिला, बस अपने बेटे को ज़रूर दूंगा। एक लड़का हमेशा आ, पूरी अपनी उम्र निकाल देता है कमाने में, अपना घर बसाने में, ताकि वो कुछ अपना घर वालों के लिए कर सके, अपने घर के लिए कुछ कर सके, अपने पेरेंट्स को कुछ दे सके, है ना। और जब आखिर में उसे कुछ नहीं मिलता है, क्योंकि एक महीने की सैलरी से कितना कमा लेते हो यार, लोग यही पूछते हैं। कोई ये नहीं पूछता कि यार कितनी चोटें तुमने खाई हैं यहाँ तक पहुँचने में, कोई नहीं जानता। सबको बस यही फ़र्क पड़ता है कि यार तुम कितना कमा लेते हो, कितना खा लेते हो, यार वो इंसान ना इतना कमाता है, पर लेकिन उसके पीछे कितनी टेंशन है, उसका कितना स्ट्रगल है, कोई नहीं जानता है। बड़ा आसान होता है कह देना। और आखिर में जो उम्मीद बचती है वो हम लड़कों के लिए यही बचती है कि जो मुझे नहीं मिला वो अपने बच्चों को ज़रूर दूंगा, उनके लिए एक अच्छा कल ज़रूर लेके आऊँगा, और उसी के लिए बाकी जो उम्र बचती है उसमें मेहनत करते चले जाते हैं। और इस तरह एक मर्द का दर्द उसके दिल में ही रह जाता है, और एक दिन जाकर ना दिल ना सहन नहीं कर पाता है, और धड़कनें थम जाती हैं और ज़िंदगी रुक जाती है, और मर्द का दर्द उसके सीने में ही दफन हो जाता है।